नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr Mahipal Singh Rathore और आज इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे WhatsApp की प्राइवेसी पॉलिसी के बारे में। हाल ही में भारत सरकार ने WhatsApp को यह कहा है कि आप अपनी प्राइवेसी पॉलिसी को रद्द करें, जो अपडेटेड पॉलिसी है वो लागू ना करें। इसके पीछे रीजन क्या है, क्यों ये पॉलिसी problematic है और भारत सरकार का इसको लेकर क्या रवैया है और दुनिया में दूसरी सरकारें क्या कर रही हैं WhatsApp के साथ, इन्हीं सब बातों को हम डिस्कस करेंगे इस लेक्चर में। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप Unacademy ऐप पर मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मुझे इस आईडी पर वहां फॉलो कर सकते हैं। मेरे Plus Course या Special Classes जो कल होने वाली हैं उसकी अपडेट्स आपको वहां प्राप्त हो जाएंगी। और अगर आप मुझसे अन्य सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर जुड़ना चाहते हैं तो ये मेरा हैंडल है और आपको इस लेक्चर का पीडीएफ मिल जाएगा pathfinder underscore UPSC Telegram channel पर। रविवार को Unacademy Combat आ रहा है। कॉम्बैट में हिस्सा लेकर आप देश भर के अभ्यर्थियों के सामने अपनी रैंक, अपनी पोजीशन को जान सकते हैं और साथ ही साथ स्कॉलरशिप जीतने का भी आपके पास सुनहरा मौका है। तो रविवार को 11 बजे कॉम्बैट होता है, हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में। इसमें हिस्सा जरूर लें। हिस्सा लेने के लिए कोई रजिस्ट्रेशन कुछ नहीं चाहिए, आपको केवल एक अनलॉक कोड मांगा जाएगा and you can use the code MAHIPAL. 18 मई को भारत सरकार के इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय यानी कि ministry of electronics and IT ने WhatsApp को एक नोटिस भेजा है जिसमें यह कहा गया है कि आप अपनी नई प्राइवेसी पॉलिसी को विड्रॉ कर लें। तो अगर आप लोग WhatsApp इस्तेमाल करते हैं तो पिछले 20 दिनों से आपको WhatsApp खोलने पर अक्सर एक अपडेट का मैसेज आता होगा कि प्राइवेसी पॉलिसी हमारी अपडेट हो रही है, उसको अगर आप एग्री करते हैं तो you have to click on agree. तो वो नोटिस भेजा गया है इसी प्राइवेसी पॉलिसी से संबंधित। सरकार ने WhatsApp को इस नोटिस का जवाब देने के लिए 7 दिन का समय दिया है और ये भी चेतावनी दी है कि अगर सही कदम नहीं उठाए गए तो फिर सरकार कानूनन प्रक्रिया अपनाएगी and steps will be taken in consonance with the law, यानी कि कानून के अनुसार जो भी निर्णय होता है वो लिया जाएगा और कार्रवाई करी जाएगी। अब एग्जैक्टली कौन सा कानून की सरकार यहाँ बात कर रही है वो उन्होंने मेंशन नहीं किया है और यही problematic है। मैं आपको आगे समझाऊंगा क्यों, क्योंकि भारत में जो डेटा के कानून है वो इतने स्ट्रांग अभी नहीं है। अब WhatsApp दुनिया की सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करे जाने वाली ऐप्स में से एक है। दुनिया में इसके 2 बिलियन से भी ज़्यादा यूज़र हैं। आप वैसे देखें तो दुनिया का हर चौथा इंसान WhatsApp का इस्तेमाल करता है, जो कि एक काफ़ी बड़ा नंबर है फॉर अ मोबाइल ऐप। तो इसकी पॉलिसी या टर्म्स ऑफ यूजेज जब चेंज होते हैं तो वो दुनिया की एक चौथाई आबादी को इफेक्ट कर रहे हैं, इसीलिए ये इतने इंपॉर्टेंट हैं। तो मेन मुद्दा क्या है यहाँ पर, WhatsApp ये कह रहा है कि जो WhatsApp का डेटा है, यानी कि आप और हम जो चैट करते हैं, लोगों से इंटरेक्ट करते हैं WhatsApp के माध्यम से, उस डेटा का इस्तेमाल अब फेसबुक पर मार्केटिंग के लिए किया जाएगा। आपको मैं बता दूं कि फेसबुक ओनर है WhatsApp की। WhatsApp को इन्होंने खरीद लिया था 2014 में और फेसबुक पर जो एड्स चलाए जाते हैं उन एड्स के लिए अब WhatsApp के डेटा को यूज किया जाएगा ताकि पर्सनलाइज्ड टारगेटेड एड्स लाए जा सकें। आपको एक उदाहरण के तौर पर बताता हूं। मान लो मैं अपने दोस्त के साथ चैट कर रहा हूं कि मुझे एक नया मोबाइल खरीदना है, कौन सा मोबाइल ज़्यादा अच्छा है, वन प्लस अच्छा है या एप्पल या व्हाटएवर, मतलब कोई भी मैं फ़ोन के ऑप्शंस डिस्कस कर रहा हूं अपने दोस्त से। तो ये हो सकता है कि अब WhatsApp उस डेटा को एनालाइज करेगा और वो ये समझ जाएगा कि इसे नया फ़ोन लेना है, तो वो मुझे फेसबुक पर सिर्फ मोबाइल के ऐड दिखाएगा। तो इस प्रकार की मार्केटिंग फेसबुक को काफ़ी फायदा देती है क्योंकि ये टारगेटेड मार्केटिंग है। हो सकता है कि मैं फेसबुक पर ऐड देखकर वही मोबाइल खरीद लूं जिसका मुझे ऐड दिखाया गया था। तो ये वाली जो पॉलिसी है इसका लोग विरोध कर रहे हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए। 2014 में जब फेसबुक ने WhatsApp को अक्वायर किया था तब मार्क जकरबर्ग ने यह भी कहा था कि WhatsApp हमेशा एक इंडिपेंडेंट कंपनी की तरह काम करेगा, it will be like an independent division of Facebook group. लेकिन अब ऐसा नहीं है, दोनों कंपनी का जो डेटा है वो आपस में शेयर किया जाएगा। तो इससे लोगों को आपत्ति हो रही है, सरकारों को आपत्ति हो रही है। सबसे बड़ा रिस्क ये है कि कैम्ब्रिज एनालिटिका स्कैंडल ने हमें यह बताया था कि किस प्रकार से मास प्रोफाइलिंग करके देश में बड़े-बड़े चेंजेस लाए जा सकते हैं। कैम्ब्रिज एनालिटिका स्कैंडल 2 साल पहले हुआ था जिसमें फेसबुक के 500 मिलियन यूजर्स का डेटा जो है वो लीक किया गया था थर्ड पार्टी को, और कैम्ब्रिज एनालिटिका फर्म ने उसका इस्तेमाल करते हुए लोगों के वोटिंग बिहेवियर पर असर डालने की कोशिश करी थी। तो डेमोक्रेटिक डिसीजन तक उससे मैनिपुलेट करे जा सकते हैं। तो लोगों की खरीदारी की आदतें यानी कि बाइंग बिहेवियर को तो डेफिनेटली इन्फ्लुएंस किया जा सकता है। इसीलिए इस पॉलिसी की इतनी आलोचना हो रही है। WhatsApp की इस प्राइवेसी पॉलिसी ने एक लार्जर डिबेट छेड़ दी है पूरी दुनिया में रिगार्डिंग द कंसेंट मैकेनिज्म, यानी कि हम यानी कि यूजर अपनी हामी देते हैं इन कंपनीज को हमारा डेटा इस्तेमाल करने के लिए, तो ये किस हद तक ठीक है? क्योंकि देखो दुनिया में बहुत सारी कंपनीज हैं जो प्योरली डेटा बेस्ड हैं, जैसे कि WhatsApp ही देख लो। WhatsApp आपसे कोई पैसे नहीं लेता, कोई मंथली फी नहीं है उसको यूज करने की, ना तो उसमें ऐड आते हैं, तो वो आपको फ्री में एक सर्विस प्रोवाइड करा रहे हैं। लोग अपना बिजनेस चला रहे हैं WhatsApp से और ये सब फ्री में दिया जा रहा है WhatsApp के द्वारा। तो ऐसे में ये कब तक सस्टेनेबल है? इस मॉडल में प्रॉब्लम ही यही है कि कभी ना कभी तो वो कंपनी चाहेगी कि वो प्रॉफिटेबल हो, तो या तो वो ऐड दिखाएगी या आपसे पैसा मांगेगी कि मंथली आप 100 रुपए दीजिए, या फिर तीसरा वो ये करेगी कि उसके पास जो डेटा का भंडार है उसको बेचा जाएगा। अब WhatsApp क्या कर रहा है कि उस डेटा को बेच नहीं रहा है, वो अपनी ही पेरेंट कंपनी फेसबुक के साथ उस डेटा को शेयर कर रहे हैं। लेकिन ये पूरा जो मैकेनिज्म है इस पर ही कई प्रकार के सवाल उठ रहे हैं और दुनिया भर की सरकारें सोशल मीडिया को रेगुलेट करने के लिए कानून लाने की प्रक्रिया में है। इस पर मैंने एक स्पेशल वीडियो भी बनाया था, आप चाहें तो इसे सर्च करके देख सकते हैं, social media regulation debate world wide. Recently South Africa की सरकार ने भी WhatsApp को यह कहा था कि आप अपनी वही प्राइवेसी पॉलिसी हमारे देश में लागू करो जो यूरोपियन यूनियन में चलती है, तो वहां पर भी यही डिबेट चल रहा है।
जर्मनी के अंदर फेसबुक को यह कहा गया है सरकार के द्वारा कि WhatsApp के डेटा को प्रोसेस करके फेसबुक के लिए इस्तेमाल ना किया जाए। और यही चर्चा भारत में भी चल रही है। पहले जनवरी के महीने में चली थी, फरवरी में ये पॉलिसी लागू होने वाली थी, इसे WhatsApp ने डिले कर दिया बाय फोर मंथ्स। अब मई के महीने में भी पंद्रह मई की डेडलाइन थी, लेकिन इतना इस पर क्रिटिसिज्म हो रहा है WhatsApp का कि फिर से इन्होंने इसको अभी पोस्टपोन कर दिया है। तो पंद्रह मई को WhatsApp अकाउंट्स बंद नहीं हुए। कंपनी ने पहले साफ कह दिया था कि जो भी हमारी प्राइवेसी पॉलिसी को एक्सेप्ट नहीं करता उसका अकाउंट टेम्परेरीली बंद कर दिया जाएगा, लेकिन अभी तक तो ऐसा नहीं हुआ है। अब भारत सरकार ने WhatsApp को जो नोटिस जारी किया है उसमें उन्होंने ये लिखा है कि आप अपनी प्राइवेसी पॉलिसी को विड्रॉ कर लो, और जिस प्रकार से ये पॉलिसी जारी करी गई है, the manner of introducing it undermines the sacrosanct values of informational privacy, data security and user choice for Indian users and harms the rights and interest of Indian citizens. Basically Bharat के नागरिकों के अधिकारों के ये खिलाफ है। हमारी जो प्राइवेसी है, नागरिकों की इंफॉर्मेशनल प्राइवेसी है और जो डेटा सिक्योरिटी है, उसके ये पूरी तरह से खिलाफ है, इसीलिए ये प्राइवेसी पॉलिसी विड्रॉ कर ली जाए। और एक चेतावनी भरे अंदाज में ये भी कहा गया है कि आप इस पॉलिसी को अगर रोल बैक नहीं करते हैं तो सरकार जो भी कानूनन हमारे पास उपाय है उसका इस्तेमाल करेगी। The government will consider various options available to it under laws of India, and अगर आपने कोई सेटिस्फैक्ट्री रिस्पॉन्स नहीं दिया तो। जनवरी के महीने में भी भारत सरकार ने WhatsApp के सीईओ को एक चिट्ठी लिखी थी जिसमें यह कहा था कि आप अपने प्रपोज चेंजेस को विड्रॉ कीजिए। उस समय WhatsApp ने इसको पोस्टपोन कर दिया था लेकिन विड्रॉ नहीं किया था, और तब भी सरकार ने यह कहा था कि we have grave concerns over the implications and the choice and the autonomy of Indian citizens. तो उस समय सरकार ने चिंता जताई थी, इस बार सरकार ने एक प्रकार से चेतावनी दे दी है WhatsApp को कि ये गलत हो रहा है। एक और मुद्दा यह है कि WhatsApp दुनिया के सभी देशों में एक समान बर्ताव नहीं करता है। WhatsApp यूरोपियन यूनियन के नागरिकों का डेटा ना तो शेयर कर सकता है किसी और के साथ, ना ही उसे बेच सकता है, क्योंकि वहां पर जीडीपीआर लागू है, जनरल डेटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन, जो कि एक काफी स्ट्रिक्ट कानून है वहां के नागरिकों के डेटा को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो ईयू के सिटीजन्स WhatsApp की प्राइवेसी पॉलिसी से बचे हुए हैं। जीडीपीआर के कानून के अनुसार अगर एक ही कंपनी की दो अलग-अलग ऐप हैं तो भी उनके बीच में आपस में डेटा शेयर नहीं किया जा सकता। दोनों के अलग टर्म्स ऑफ यूज होंगे, अलग प्राइवेसी पॉलिसी होगी और दो ऐप्स के बीच का डेटा आपस में कॉमन शेयर नहीं किया जा सकता है। तो ईयू के नागरिकों के पास ये अधिकार है कि वो WhatsApp की प्राइवेसी पॉलिसी को एक्सेप्ट ना करते हुए भी WhatsApp का इस्तेमाल जारी रखें, जबकि दुनिया में दूसरे देशों में WhatsApp ये कह रहा है कि अगर आपने प्राइवेसी पॉलिसी को ओके नहीं किया तो तुरंत इस दिन आपका WhatsApp बंद हो जाएगा। जैसे कि भारत में पंद्रह मई की डेडलाइन दी थी उन्होंने, तो सोलह मई से आप इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे आपको। भारत सरकार ने भी ये मामला उठाया है कि यूरोपियन यूनियन के नागरिकों के लिए कुछ और कानून और भारत के लिए कुछ और कानून, ये सही नहीं है। WhatsApp के द्वारा डिफरेंशियल ट्रीटमेंट किया जा रहा है दुनिया के अलग-अलग हिस्सों के लोगों में, तो ये चीज बिल्कुल गलत है और ये एक प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन है जो सही नहीं है। ये इस नोटिस में भी इन्होंने मेंशन किया था। कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया भी WhatsApp के खिलाफ एक जांच चलाएगा ये देखने के लिए कि क्या प्राइवेसी पॉलिसी इनकी सही है या नहीं।
लेकिन कुल मिलाकर बात यह है कि भारत में ऐसा कोई स्ट्रिक्ट कानून इस वक्त मौजूद नहीं है जो भारत के नागरिकों का डेटा बचा सके। हमारा पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल 2019 लोकसभा में लाया गया था, लेकिन अभी तक पास नहीं हुआ है। अगर आप चाहते हैं कि मैं पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल के ऊपर एक अलग लेक्चर बनाऊं तो कमेंट में जरूर मेंशन कीजिएगा। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको इन दोनों ही टेलीग्राम चैनल्स पर मिल जाएगा। अगर आप UPSC 2022 या 23 की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy Subscription के माध्यम से आप ये तैयारी को अंजाम दे सकते हैं। भारत के बेस्ट एजुकेटर्स इस platform पर पढ़ाते हैं, लाइव क्लासेस होती हैं, बैच बनते हैं यहाँ पर जिनको आप हर महीने ज्वाइन कर सकते हैं और उस बैच में फिक्स शेड्यूल के अनुसार पढ़ाई होती है। अगर आप ऑप्शनल प्लस जीएस दोनों की तैयारी करना चाहते हैं तो आप Unacademy के Subscription को ले सकते हैं। ज़्यादातर प्लेटफॉर्म्स आपको सिर्फ जीएस की तैयारी करवाते हैं, ऑप्शनल की तैयारी कोई नहीं करवाता है साथ में। लेकिन यहाँ पर जो ये वाला हमारा जीएस प्लस ऑप्शनल का कोर्स है, इसमें आपको दोनों की तैयारी हो जाएगी और इसमें अभी 25% डिस्काउंट चल रहा है टिल ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ मे, तो अभी 5 दिन है, तो इसका फ़ायदा उठाइए। इस 25% डिस्काउंट के उपरांत आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा अगर आप कोड यूज़ करते हैं MAHIPAL, तो आपको ये वाली प्राइसेस भी पे नहीं करनी होंगी, इस पर भी आपको 10% और डिस्काउंट मिल जाएगा। एक स्पेशल बैच चल रहा है जिसके अंदर Unacademy के top educators one on one आपको मेंटरिंग करेंगे, पर्सनल मेंटरिंग होगी, लेकिन इसमें लिमिटेड सीट्स हैं, so you can join this batch by clicking on the link in the description. 3 free test series हैं Unacademy की, इनको आप ज्वाइन कर सकते हैं। इन्हें ज्वाइन करने के लिए आपको केवल एक अनलॉक कोड का इस्तेमाल करना है, दैट्स इट. Unacademy Subscription में इस वक्त आपको प्रिंटेड जीएस मटेरियल फ्री में मिलेगा। अगर आप एक साल या उससे ऊपर का कोर्स लेते हैं तो आपको सारी किताबें, प्रिंटेड मटेरियल फ्री में उपलब्ध होंगे। प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के कोर्स हैं। प्लस में आपको लेक्चर्स या क्लासेस तो मिलेंगी ही, आइकॉनिक में आपको एक पर्सनल मेंटोर भी मिलेंगे जो आपको जीएस मेंस आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करवाएंगे और आपको डे टू डे गाइड भी करेंगे। अगर आप प्लस कोर्स लेते हैं तो इस वक्त मेरा एक आर्ट एंड कल्चर का प्लस कोर्स ऑन गोइंग है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। रोज़ रात को 8 बजे उसकी लाइव क्लास होती है। अगर आप एसएससी, बैंक, रेलवेज या स्टेट पीसीएस एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो इनके लिए भी Unacademy पर कोर्सेज उपलब्ध हैं और इन सभी कोर्सेज पर आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा अगर आप MAHIPAL कोड यूज़ करते हैं। So always remember to use the code, don't pay extra money. Thank you very much for watching this. Have a great day.